कौमी टीम के साबिक टेस्ट क्रिकिटर और नेशनल क्रिकिट अकेडमी के बेटिंग कोच महमद यूसुफ का कहना है बत और क्रिकिटर मैं चाहता हूँ के पाक भारत टीमें एक दूसरे के साथ खेलें नेशनल क्रिकेट अकेडमी के बेटिंग कोच महमद यूसुफ का मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहना था ये बहुत जरूरी है कि बच्चे ग्राउंड में आकर क्रिकेट खेलें पहले भी मौडल टाउन ग्रीन से वहाब रियास सल्मान बट और एजास शीमा जैसे खिलाडी सामने आए ऐसे कैम का होना बहुत जरूरी है महमद यूसुफ का कहना था पाकिस्तान की वाइड बॉल फॉर्मिट में कारगरदगी बहुत अच्छी है पाकिस्तान के पास हारिस रूफ, शाहीन अफरीदी, समान खान, नसीम शाह और एहसन उल्ला जैसे बोलर्स है मेरी खुश किस्मती है कि मैं साईद इनवर और इंजमा मुलहक जैसे खिलाडियों के साथ खेला मौजूदा दोर में बाबार आजम इंजमा मुलहक का नेमल बदल बन सकते हैं साबक टेस्ट क्रिकेटर का कहना था बतौर क्रिकेटर मैं चाहता हूं के पाक भारत टीमें एक दूसरे के साथ खेलें भारत को पाकिस्तान आना चाहिए और पाकिस्तान को भारत जाना चाहिए पाक भारत क्रिकेट दोनों हकूमतों का इशू है लेकिन ये मसला हल होना चाहिए इनका कहना था वर्ल्ल कप के शेडूल में ताखीर क्यूं है इस पर मुझे खुद भी हैरत है PCB का ICC पर दबाओ है या नहीं इस बारे में कुछ नहीं कह सकता